नमस्कार, जय हिंद साथियों। देश के लिए अपना सब कुछ न्योछावर करने वाले माँ भारती के लाडलों की शहादतें ही तो हमें एक नई प्रेरणा देती है। माँ भारती के लाडलों की ये शहादतें ही तो देश के जवानों को, देश के युवाओं को सेना में जाने के प्रति जुनून देती है, जज्बा देती है। जी हाँ, आज ये कहानी है देश की उस बेटी की, उस बहन की, उस वीरांगना की, जो फिर माँ भारती की सेवा में जा रही है और अपने पति के उस सपने को, उस जिम्मेदारी को एज ए लेफ्टिनेंट बन के पूरा करने जा रही है। ये कहानी आपके जीवन में एक अलग मोड़ ला सकती है और इसके लिए आपको कुछ ना कुछ सीखने की प्रेरणा भी जरूर मिल सकती है। आपने सुना होगा भारत चीन के बीच गलवान घाटी की झड़प को। देश के कई हमारे भाई उसमें शहीद हो गए थे, कई हमारे जवान शहीद हुए थे। इन्हीं जवानों में से एक दीपक सिंह, जी हाँ, मध्य प्रदेश के दीपक सिंह, जिन्होंने इस झड़प में कई चीनी सैनिकों के दांत खट्टे करने के पश्चात अपने साथियों की रक्षा के लिए अपने प्राणों की बाजी लगा दी और देश के लिए हमेशा हमेशा के लिए बलिदान दे दिया। लेकिन इस बलिदान के पीछे एक कहानी है इतने बड़े जज्बे की, इतनी बड़ी जिम्मेदारी की, जिसको आज उनकी पत्नी पूरा करते हुए नजर आ रही है। ये कहानी आपको गौरवान्वित जरूर करेगी। देश के लिए सब कुछ अपना त्याग देने वाले दीपक सिंह, जिसको मरणोपरांत, जिनको मरणोपरांत वीर चक्र से सम्मानित किया गया। वीडियोज आपने देखा होगा अपनी पति की अंतिम यात्रा में अपने हमसफर को नम आंखों से विदाई देते हुए, लेकिन उस वक्त किसी ने भी ये तय नहीं किया था कि उस सपने को, उस जिम्मेदारी को उनकी पत्नी इस कदर पूरा करेगी। हम बात कर रहे हैं रेखा की। जी हाँ, मध्य प्रदेश की रेखा जो अब भारतीय सेना में लेफ्टिनेंट बनने जा रही है। शादी के सात महीने और पति की शहादत, ये आप और हम केवल महसूस करते कर सकते हैं, लेकिन जिन्होंने इसको सहा है और सेना के पश्चात जो जिम्मेदारियां हैं उसका निर्वहन किया है, वो वाकई में काबिल तारीफ और सलाम योग्य है। इस बहन ने अपने पति की जिम्मेदारियों को पूरा करने के लिए, अपने पति के उस सपने को पूरा करने के लिए जो कभी उन्हें इस बारे में राय देते थे, उस सपने को पूरा करने के लिए न जाने कितनी दिक्कतों का सामना करना पड़ा, लेकिन इन सब दिक्कतों से आगे था उनके पति का सपना। कहते हैं कि दीपक सिंह अक्सर अपनी पत्नी रेखा को कहा करते थे कि आप इतनी पढ़ाई में अच्छी हो, आप इतनी पढ़ाई में होशियार हो, आप हर जगह आगे हो, तो आपको आगे बढ़कर ऑफिसर बनना चाहिए। रेखा कहती थी कि किसमें ऑफिसर तो, तो बोलते कि आपको सेना में ऑफिसर बनना चाहिए। रेखा इस बात को टाल देती थी और रेखा ये बोलती कि आप जल्दी ही सेना की जो जितनी भी आपकी सेवा है उसको पूरा करके घर आए, ताकि हम सब लोग आगे की जीवन यापन मिलके करें। लेकिन उनके पति के ऊपर एक अलग ही जज्बा सवार था। उनके पति अक्सर रेखा को कहा करते थे कि मैं कुछ बड़ा करूंगा। इससे रेखा पूछते कि आखिरकार आप क्या बड़ा करेंगे, तो दीपक बताते कि मैं भारतीय सेना में कमांडो बन के देश की सेवा करना चाहता हूं।
लेकिन रेखा इससे ज़रूर डरती, क्योंकि कहा जाता है कि कमांडो हार्ड वर्किंग होता है। लेकिन कहीं ना कहीं दीपक के ऊपर जो जज्बा सवार था वो आज इतिहास के पन्नों में अमर हो गया। रेखा को पता नहीं था कि आखिरकार इतनी बड़ी जिम्मेदारी और उनके पति के बिना वो निर्वहन करेगी। ये वाकई में एक काबिल तारीफ और सम्मानीय है। दीपक की शहादत से रेखा बुरी तरह टूट गई और टूट भी जाते हैं कई परिवार इतने कि वो वापस संभल पाना भी मुश्किल होते हैं, क्योंकि उन घरों के चिराग बुझ जाते हैं अपनी माँ भारती की रक्षा में। लेकिन दीपक की शहादत के पश्चात रेखा ने हार नहीं मानी, क्योंकि दीपक का सपना था अपनी पत्नी को सेना में ऑफिसर देखना, और यहीं से शुरुआत होती है एक नई जर्नी। इसके लिए खुद को तैयार करना भी बेहद मुश्किल था। रेखा इसके लिए निरंतर कोशिश कर रही थी कि इसके लिए मैं पहले खुद की हामी तो लूं, लेकिन कहीं ना कहीं परिवार और जितने भी उनके निजी थे उन्होंने इसके लिए उन्हें प्रेरणा दी। कई प्रशासन के अधिकारियों ने तो वहाँ के स्थानीय जिला जो सैनिक कल्याण बोर्ड है उन्होंने इसके लिए हिम्मत प्रदान की और यहीं से रेखा ने शुरू कर दी अपनी मेहनत। आपने वीडियो में देखा होगा कि रेखा जब राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के हाथों अपने पति के मरणोपरांत वीर चक्र को ले रही है तो उनकी आंखों का तेज इस बात का गवाही दे रहा था कि वो अपने पति के सपने को पूरा करने के लिए बेहद कम दूरी के आंकड़े पर हैं। जी हाँ, अपने पति को अंतिम सफर पे विदा करते हुए उनकी जो तस्वीरें हैं वो आपको ज़रूर भाव विभोर कर देगी। लेकिन कहीं ना कहीं आज वो पल उनके लिए और हमारे लिए गौरव का विषय है। रेखा ने इसके लिए लगातार कोशिश की, प्रथम प्रयास में वो फेल रही, आगे जरूर बढ़ी लेकिन कहीं ना कहीं विफल रही। लेकिन रेखा ने तब भी हार नहीं मानी। और आप और हम में से कई ऐसे साथी हैं जो एक प्रयास में सफल नहीं होने पे हार मान लेते हैं। आपको यहाँ से सीख लेनी चाहिए कि प्रथम प्रयास हमारे ऊपर किसी भी प्रकार का ऐसा साया नहीं टूटता है। लेकिन रेखा के ऊपर इस तरह का साया, साया टूटने के बाद भी उसने लगातार निरंतर मेहनत की और दूसरे प्रयास में वो सफल रही और आज देश की बेटी चेन्नई में एज ए लेफ्टिनेंट, पहली पोस्ट लेफ्टिनेंट के माध्यम से भारतीय सेना ज्वाइन कर रही है। रेखा का कहना है कि उनके पति आज उनको देख रहे होंगे, उनको महसूस कर रहे होंगे और ज़रूर उनको सैल्यूट भी कर रहे होंगे कि आज जो मैंने उनको कभी कहा था कि आप भारतीय सेना में ऑफिसर बन जाओ, उस सपने को पूरा कर रही है। इससे ज़रूर रेखा एक तरीके से अपने पति के सपने को पूरा करने पर गौरवान्वित महसूस कर रही होगी। वहाँ के जिला प्रशासन और वहाँ का जिला सैनिक कल्याण अधिकारी के जो भी बोर्ड के सदस्य हैं, तमाम इस बात की तारीफें करते हुए नजर आ रहे हैं और पूरा देश आज रेखा के इस पल के लिए खड़ा है। पूरा देश इस बात का साक्षी है कि रेखा जैसी न जाने आज कितनी बहनें, न जाने कितनी वीरांगनाएं अपने सपने को पूरा करने के लिए अग्रसर है। लेकिन कहीं ना कहीं कई ऐसी बहनें अपने इस सहाय को अपने तक सीमित कर लेती है। उनको आगे आना चाहिए, उनको निरंतर कोशिश करनी चाहिए और उन परिवारों के लिए एक कहानी ही नहीं बल्कि इनके लिए एक मोटिव बनना चाहिए। लोग आपको देखे कि देखो आज वो किस तरीके से इतने बड़े दर्द से निकल के उस सपने को पूरा कर रही है। रेखा को भी इसके लिए बहुत सारी दुविधाओं का सामना करना पड़ा। समाज की छोटी सोच, संकीर्ण मानसिकता भरी सोच, तमाम उनको दरकिनार करते हुए अपने पति के सपने को उन्होंने सर्वोपरि माना और कहीं ना कहीं उसमें आज वो कामयाब रही। AD Army Point परिवार रेखा को वाकई में इसके लिए बधाई देता है और इसके लिए हमें खुद वो गौरवान्वित महसूस करवा रही है। पूरा देश आज रेखा को सलाम करता है, लेकिन साथ-साथ देश की उन तमाम परिवारों से निवेदन रहेगा कि जो अपने घरों के चिरागों के इस कदर बूझने के बाद ये न माने कि उनके चिराग हमेशा के लिए बुझ गए हैं, इनके चिराग माँ भारती की सेवा के लिए हमेशा अमर अमिट हो गए हैं। आपको हमेशा हार नहीं माननी चाहिए। सेना भर्ती की तैयारी करने वाले युवा लगातार मेहनत कर रहे हैं, इंतजार में हैं, लेकिन आखिरकार आप इस इंतजार को ज़रूर देखिएगा। इसका फल बहुत ज़्यादा अलग होगा और जिसकी आप अपेक्षा कर रहे हैं ठीक वैसा ही होगा। उम्मीद है कि आप इस कहानी से ज़रूर आपने कुछ सीखा होगा। आज हमने आपको हटके और बेहद ही प्रेरणादायक बात आपके सामने रखी। आप भी देश के लिए ऐसे ही गौरव के विषय का हिस्सा बने और देश की माँ भारती की सेवा के लिए अपना सर्वस्व त्याग देने की समर्पण को अपने दिल में बसाएं। भारतीय सेना में जाने के प्रति आपका जो जुनून है उसको हम सलाम करते हैं, लेकिन इसके लिए आपको धैर्य रखना होगा। धैर्य की सीमाएं होती है लेकिन उसको भी लांघना नहीं है। उम्मीद है कि आप ज़रूर कुछ आज नया सीख के जाएंगे और अपनी बहन रेखा को इसके लिए बधाई देंगे और उन्हें मजबूती प्रदान करेंगे। धन्य है वो माँ बाप जिन्होंने ऐसी शेरनी को जन्म दिया और धन्य है वो दीपक भाई जिन्होंने इतना बड़ा सपना अपनी पत्नी के सामने रखा और उस सपने को पूरा करने में रेखा ने किसी भी प्रकार की कोई कसर नहीं रखी। भारतीय सेना से जुड़ी हुई किसी भी प्रकार की ऐसी ही प्रेरणादायी कहानियों से जुड़ने के लिए आप हमारे इस परिवार का सदस्य जरूर बने। अपने मेजबान धनेश को दीजिए इजाज़त। आप देख रहे थे AD Army Point। इस कहानी से जुड़े किसी भी प्रकार के विषय में हमसे कोई भी त्रुटि रही हो तो इससे हम क्षमा प्रार्थी रहेंगे, लेकिन देश को इससे जरूर सीखना चाहिए।
अपने मेजबान धनेश को दीजिए इजाज़त, मिलेंगे एक और ऐसी ही कहानी के साथ। लेकिन अगर आप भारतीय सेना में जाना चाहते हैं तो निरंतर खुद को मोटिवेट खुद ही कीजिए और देश की ऐसी कहानी अपने दिल में बसाइए। हर एक घर से हर एक सैनिक इस बात का गवाह रहेगा कि हम माँ भारती के लाडले हैं और रहेंगे। धन्यवाद, मिलेंगे फिर। जय हिंद, जय भारत। वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए पूरे परिवार का दिल से शुक्रिया।